दोस्तों अगर आप भी VI का सिम यूज़ करते हैं या फिर airtel के या किसी नंबर को अपने VI में पोर्ट करा लिया है तो आपके साथ ये समस्या जरूर हो रही होगी कि जैसे ही आप किसी से बात कर रहे होते हैं और कोई और आपको कॉल करता है तो उसकी call waiting में नहीं जाती है, बल्कि उसको बार-बार बिजी बताती है, जैसा कि तब होता है जब आप किसी को ब्लैक लिस्ट कर देते हैं। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप इसको रिजोल्व कर पाएंगे और जो सामने वाले को बार-बार बिजी दिखा रहा है वो कैसे waiting में आप उसको ले पाएंगे, उसकी जो मिस कॉल है वो आपको वहां पे शो करेगी। तो दोस्तों मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हेलो हेलो दोस्तों, जैसे हम यहाँ पे इस नंबर को यहाँ पे डायल करते हैं और यहाँ से हमारा ये नंबर डायल हो चुका है और दूसरे फ़ोन से हम इस नंबर को जो है डायल करेंगे। तो देखिए यहाँ से जो है हमारी ये शुरू हो चुकी है। अभी हम यहाँ पे डायल करते हैं अपने नंबर को। नंबर डायल करने के बाद दोस्तों अब आप जब यहाँ पे इसको सुनेंगे तो यहाँ से इसको बिजी नहीं बताएगा। तो यहाँ से दोस्तों ये इसको जो है तो दोस्तों इसको यहाँ से ये जो है बिजी बताएगा, waiting में नहीं जाएगा।
Busy. Please try later. आपके द्वारा डायल किया गया
और यहाँ पे अगर दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये बिजी ही बताए जाए, इसको इसको waiting पे नहीं लेके जा रहा है। अब दोस्तों इसको रिजोल्व कैसे करेंगे, ये सिर्फ एक मोबाइल में या एक पर्सन को समस्या नहीं है बल्कि सभी को ये प्रॉब्लम है। अगर हम इसकी कॉल को डिस्कनेक्ट कर दें यहाँ से और यहाँ पे हम इस नंबर को कॉल करें 198 और यहाँ से हम इसको कर देते हैं कॉल। उसके बाद दोस्तों अगर हम यहाँ से इस नंबर को जो है मिलाते हैं तो देखिए यहाँ पे भी दोस्तों ये बिजी बता रहा है।
है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The number you have dialed is currently busy. Please try.
अब दोस्तों इसको रिजॉल्व कैसे करेंगे, उसके लिए दोस्तों आपको एक कोड नोट डाउन करना है। यहाँ पे आपको डायल करना है स्टार, उसके बाद डायल करना है 4, उसके बाद डायल करना है 3, उसके बाद डायल करना है हैज, और आपको यहाँ पे सिम सेलेक्ट करके उस पर क्लिक कर देना है, डायल कर देना है। जैसे आप इसको डायल करेंगे यहाँ पे आपको एक पॉपअप दिखेगा, Vodafone message call waiting service was enabled. अब दोस्तों अगर आपको यहाँ पे आप वापस से क्लिक करेंगे किसी नंबर पे और यहाँ से आप उसको कॉल करेंगे तो हमने यहाँ पे 198 पे कॉल कर दिया है। अब अगर दोस्तों हम यहाँ पे इसको कॉल करते हैं तो यहाँ पे पहले की तरह ना ये बिजी नहीं बताएगा बल्कि बिजी बताकर इसको waiting पे लेके आएगा। अभी दोस्तों आप दोनों का इंटरफेस देखते रहिएगा। यहाँ पे जैसे ये कॉल कनेक्ट होगी तो यहाँ पे ये waiting की जगह जो है यहाँ पे बताएगा कि ये
आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है
देखिए आ गया है बोलने से पहले ही,
है, कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात प्रयास।
ये देखिए आ गया। और यहाँ पे देखिए आ गया है इस फोन में भी उठाने के लिए, कॉल को रिसीव करने के लिए।
इस तरह से दोस्तों आप इसको जो है इनेबल कर सकते हैं। साथ ही अगर दोस्तों कभी आपको इसको डिसेबल भी करना पड़े तो उसके लिए भी एक कोड है, बस यहाँ पे आपको हैज़ एंटर करना है फोर थ्री और अगेन आपको यहाँ पे हैज़ एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ये पहले एक्टिव हुई थी सर्विस, उसी के साथ अब दोस्तों ये यहाँ से डीएक्टिव हो जाएगी, यह गया है सर्विस हैज़ बीन डिसेबल्ड। तो इस तरह से दोस्तों आप जो हैं अपने वी आई के सिम में waiting को, जो call waiting की सर्विस है उसको इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हैं। कोड जो है दोस्तों वो नोट डाउन कर लीजिए, स्टार फोर थ्री हैज ये है इनेबल करने के लिए और हैज फोर थ्री हैज ये है दोस्तों डिसेबल करने के लिए।
I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटे वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।